प्रिधान मंत्री मोदी 2019 से पहले अपने संसद्य छेतर वारणाशी की तस्वीर बदलना चाहते हैं मोदी ने 2014 के चुनाफ से पहले छेतर की जनता से वायदा किया था की वो वारणाशी की तस्वीर बदल कर इसे क्योटो की तरहां बना देंगे मोधी 2019 के चुनाफ से पहले अपना ये वायदा पूरा करना चाते हैं इसके तहट जल्द ही बनारस के बेनिया बाग का काया कल्ग होने वाला है इसके अलावा छेत्र के चार और जाने माने लेकिन बदहाल सारवजनिक बागों को विश्वस्तरिय बनाया जाएगा इन में से एक यूवाओ के लिए सेल्फी पार्थ के तौर पर विक्सित किया जाएगा जबकि दूसरा गुलाबों और इत्र का नमूना होगा एक बाग में लाइट एंड शेड इफेक्ट के लिए एक स्क्रीन लगाई जाएगी और एक ग्रीन टरनल बनाया जाएगा Integrated Command System लगाने का भी प्लान है जलदे 36,000 स्ट्रेट लाइट में नए LED बल्ग भी लगाए जाएगे एहम जगहों पर Automation और नए Environmental Monitoring System होंगे इनसे पता चलेगा कि शहर के किस इलाके में पॉलिशन का लेवल कितना है शहर में पारकिंग की दिक्कत दूर करने के लिए Multi-Level Parking सहीद 9 नए पारकिंग लोकेशन बनाये जाएंगे इस गलावा एक बनारस एब भी लॉंच किया जाने का प्लान है जिस पर यूजर को बनारस में होने वाली गतिविधियो के बारे में एक ही जगह जानकारी मिल जाएगी 2014 में बनारस को लेकर पिये मोदी ने कई वाईदे किये थे जो की अभी तक अधूरे है अब जब की चुनाव में मातर डेड़ साल का वक्त बाकी है तो मोदी जल्द से जल्द अपने किये वाईदों को पूरा करना चाते है News Express की रिपोर्ट